हेलो एवरीवन सो आप सुन रहे हैं junooni mafia ki talab। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर थर्टी फाइव रिशान का बाहर जाना। अब आगे। शाम के सात बजे आरोही घर पहुँच दिया और कैब वाले को पैसे देकर अपना बैग ले दे ले लेने लगी। तभी उसे थोड़ी दूरी पर एक काले रंग की मर्सिडीज आकर रुकी। उस गाड़ी के ड्राइविंग सीट पर बैठे आदमी ने किसी को कॉल लगाया और बोला, हेलो बॉस वो सही सलामत पहुँच चुकी है। उधर से रिशान बोला, ठीक है, उसके घर के आसपास कुछ आदमी लगा दो, वो अभी घर में अकेली है, ध्यान रहे उसे कुछ पता ना चल पाए। ओके बॉस, इतना कहकर वो आदमी कॉल कट कर देता है। वहीं दूसरी ओर आरोही जैसे ही अपने घर का लॉक ओपन करती है, सामने का नज़ारा देख वो चौंक गई, चौंक जाती है क्योंकि हॉल के बीचों बीच एक आदमी खड़ा था जो अपनी पॉकेट में हाथ डाले, long height long height brown hair. Aarohi थोड़ा आगे बढ़ उस आदमी को देखने की कोशिश करती है। उसे थोड़ा डर लग रहा था। तभी उसके कानों में एक आवाज़ आई। आगे आवाज़ सुन आरोही के चेहरे से डर गायब हो जाता है और वो इस आवाज़ को पहचान गई। उसके चेहरे पर एक बहुत बड़ी सी स्मेल आ जाती है। वो अपना बैग ज़मीन पर पटक देती है और डोर को डोर कर उस आदमी के पास जाती है और पीछे से उसे टाइटली हग कर बोलती है, कृषभ भैया आप आ गए। कृषभ पीछे मुड़ता है और अपनी छोटी सी बहन को बहन को कसकर अपने सीने से लगाते हुए उसके बाल पर किस करते हुए बोलता है, हाँ मेरा बच्चा कैसा है? आरोही कृषभ से थोड़ी थोड़ा दूर होकर नाराज़गी से क्यूट सा पाउट बनाकर बोली, कैसी हूँ मतलब आपको तो मेरी फ़िक्र ही नहीं है। पूरे एक हफ्ते के लिए आप बाहर चले गए और जब से मुझे एक कॉल भी नहीं किया और ये तक कि कॉल भी नहीं उठाते थे। आपको मेरी याद नहीं आती थी, आपको मुझे बात करने की इच्छा नहीं होती थी। I hate you Krish, but I love you my जाना। और थोड़ा ब्रेक तो ले ले। और तुझे पता है ना मैं अपने मिशन पर गया था और वहाँ पर तुझसे बात करना सेफ नहीं होता। आरोही धीरे से सुबकते हुए बोली, I miss you so much भैया। दोनों भाई बहन काफ़ी देर तक एक दूसरे के गले लगे रहे। फिर उसके बाद कृषभ जो गिफ्ट अपनी प्यारी सी बहन के लिए लाया था वो उसे भी दे दिए। गिफ्ट को देखकर तो आरोही किसी छोटे से बच्चे की तरह उछल पड़ी। डिनर के बाद उन दोनों ने खूब सारी बातें करी। आरोही ने कृषभ को सब बताया कि कैसे उसे जॉब का ऑफ़र मिला और उसके दोस्त और वो सिलेक्ट हो गए। कृषभ आरोही के लिए बहुत खुश था। वही आरोही आरोही अनसमंजस्य में थी कि वो कृषभ को रिशाद के बारे में बताए या ना बताए। वो जानती थी कि उसका भाई इससे उससे कितना प्यार करता है, वो उसे बिल्कुल परेशान नहीं करना चाहती थी।
और कहीं ना कहीं अब उसे रिशान से इतना डर नहीं लग रहा था। ना जाने उसके दिल में रिशान के लिए क्या फीलिंग्स उमड़ रही थी, जिसे वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी, जिस वजह से फ़िलहाल तो आरोही ने ऋषभ से कुछ नहीं कहा। पर ये बात कब तक ऋषभ से छुपी रह सकती है, ये तो वही चाहती थी। ये तो वो न, ये तो वो भी नहीं चाहती थी। रात के समय आरोही अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी और ऊपर सीलिंग को देख रही थी।
करते हुए बोला।
तभी उसके मोबाइल पर नूर का फ़ोन आया। आरोही ने कॉल पिक करा तो नूर बोली, ओए देख, मैंने तुझे इसलिए कॉल किया है कि तू ना अपना फ़ोन साइलेंट मत रखियो, वरना मैं कल तुझे कॉल करके कैसे उठाऊंगी। आरोही ने मुंह बनाते हुए कहा, ओ हेलो, ऐसे भी कोई बात नहीं है, अब मेरे ऊपर भी जिम्मेदारी आ गई है तो मैं उठ जाऊंगी। नूर, ओह ये तो मेरे सपने में ही हो सकता है। इतना कहकर वो हंसने लगी। आरोही उसे चुप करवाते हुए बोली, चुप हो जा नूरी, मैं कल वैसे भी उठ ही जाऊंगी, ऋषभ भैया आ गए हैं और वो मुझे उठा देंगे। नूर थोड़ा चौंकते हुए कृष चौंकते हुए, ऋषभ भैया आ गए? आरोही, हाँ हाँ नूरी, आज शाम को ही। नूर थोड़ी धीरे आवाज़ में, और तूने उन्हें मिस्टर रघुवंशी के बारे में बताया? आरोही ने एक आ भरी और बोली, नहीं यार, अभी तक तो मैंने भैया को परेशान नहीं करना चाहती। तू जानती है ना वो मुझसे कितना प्यार करता है, और ना जाने क्यों मुझे भी मिस्टर शैतान के बारे में उन्हें नहीं बताना। नूर हैरानी से, क्या बक रही है, पहले तो मुझसे डर रही थी ना और अब पलट रही है। नूर की बात सुन आरोही कुछ कह ना सकी, उसके पास इस सवाल का जवाब नहीं था। तभी नूर थोड़ा शरारती अंदाज में, हम्म, कहीं तो उन्हें हमारे जीजू बनाने के बारे में तो नहीं सोच रही है ना? हाँ बोल मेरी प्यारी सी आरू। नूर की नूर की बात सुन आरोही के गाल लाल हो गए और वो हकलाते हुए बोली, ऐसा कुछ नहीं है, क्या भोग रही है, कुछ भी मत बकवास कर। नूर, तू हकला रही है? आरोही, नूरी। नूर हंसते हुए, रिलैक्स, मैं तो मजाक कर रही हूँ, बस रीत की थोड़ी सी एक्टिंग कर रही थी। तुझे पता है रीत को तुझसे जलन हो, इतनी जलन होने लगी है, तेरे उस ड्रेस में देख कर ये बोली जा रही थी कि काश वो तेरे नहीं उसके दीवाने होते। नूर के बाद सुन आरोही के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आ गई जैसे वो बेखबर थी। वहीं नूर और आरोही ने कुछ देर एक दूसरे से यूं ही बात करी और कॉल कट कर दिया। वहीं जैसे ही आरोही ने कॉल कट किया, अचानक से उसके सामने ईशान का चेहरा आ गया। उसने कसकर अपनी आंखें बंद करी तो एक बार फिर से उसे अपनी बंद आंखों के सामने ईशान का हैंडसम सा चेहरा आ गया। उसने तुरंत अपनी आंखें खोली और बोली, ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मुझे मिस्टर शैतान क्यों दिख रहे हैं, कहीं मैं पागल तो नहीं हो गई?
उसके मन को शांत करने के लिए वो बालकनी अपने मन को शांत करने के लिए आरोही बालकनी में गई और गहरी गहरी सांस लेने लगी, पर तब जाकर उसे कुछ राहत मिली। उसने एक ठंडी आ भरी और बोली, सही तो कह रही है नूर, मुझे क्या हो गया? मैं चाहती हुई भी कृष्ण भैया को कुछ पता क्यों नहीं पा रही हूँ? तभी आरोही ने अपने हाथों को देखा, जहाँ पर रिशान ने उसे छुआ था। अपने आप ही उसके हाथ उसके चेहरे पर चले गए, जहाँ निशान ने उसे अपने हाथों से भरा था। धीरे धीरे आरोही आरोही ने अपने हाथ अपने होठों पर ले गई। तभी उसे होश आया, उसने अपने सर पर चपट लगाई और शर्माते हुए बोली, आरू आरू, क्या हो रहा है तुझे? आरोही के लिए ये प्यार के एहसास, किसी की छुअन, किसी की इतनी भयानक दीवानी बिल्कुल नहीं थी और पहली पहली और आखिरी बार थी। वो अपनी भावना को पहचान नहीं पा रही थी, पर आखिर थी तो वो एक लड़की ही। किस लड़की को लड़की को प्यार करने वाला इंसान इतना रिच और हैंडसम आदमी उसके लिए हद से ज़्यादा दीवानगी रखने वाला, आखिर ये किस लड़की को पसंद नहीं आएगा? और हमारे माफिया बॉस ने और हमारी माफिया बॉस में तो इन सब चीज़ों में से ज़्यादा खूबी है। उसका जुनून, उसकी वो शिद्दत, उनका वो डोमिनेटिंग ऑरा कहीं ना कहीं आरोही के दिल में बस रहा था। पर आरोही इस बात को समझ नहीं पा रही थी। कहीं ना कहीं शायद वो रिशान को पसंद करने लगी थी, पर सिर्फ रिशान को पसंद कर रही थी, उसके उसके पीछे उसके शैतानी रूप को नहीं। क्या होगा जब आरोही का पता चलेगा रिशान की सच है, उसका वो भयानक रूप अब ये प्यार की दास्तान क्या रंग लाएगी, ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। इधर दूसरी ओर एक बड़े से कमरे में जहाँ पर अंधेरा हर कोने में पसरा हुआ था, बड़ी से ग्लास की विंडो की वजह से चाँद की धीमी धीमी रोशनी उस अंधेरे को चीरते हुए कमरे में अपनी जगह बगान जगह बनाने की कोशिश कर रही थी। क्या इस कमरे के बीचों बीच एक ग्लास की बड़ी सी टेबल जहाँ पर कोई कई तरह की हाई टेक्नोलॉजी वाली महँगी महँगी चीज़ें रखी हुई थी। उसी टेबल के पास एक आलिशान रिवॉल्विंग चेयर पर निशान बैठा हुआ था। इस वक्त उसके चेहरे पर एक बेहद आकर्षक और कुटिल मुस्कान थी। उसने अपने कानों से ब्लूटूथ स्पीकर निकाला और अपना सर पीछे टिकाते हुए आँखें बंद कर गहरी सांस लेते हुए जुनून से बोला, प्यार नहीं है तो हो जाएगा जान, वो भी बहुत जल्द। मैं चाहता हूँ कि तुम भी मुझसे प्यार करो, नहीं चाहता कि मैं तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती करूँ। तभी उसके कमरे में किसी ने धीमे से दस्तक दी। रिशान ने वैसे ही आँखें बंद किया बंद करे कहा, कम इन। तो दरवाज़ा खोल अर्श अंदर आया और रिशान के सामने सर झुका झुका कर झुकाते हुए बोला, बॉस आ, लक्षद्वीप सी पर कल ही वो लोग लड़कियों की तस्करी करके जहाज़ में जाने वाले हैं। उसके साथ ही साथ उनके पास डिस्पॉट भी है। हमें उन्हें रंगे हाथों पकड़ने के लिए आज ही निकलना होगा। रिशान ने अपनी आँखें खोली और टेबल पर अपना सर झुकाए हुए खौफ से बोला हम्म तैयारी करो, हम आज ही जा रहे हैं। ध्यान रहिए कि वो लोग बचकर ना जा पाए और उन्हें एक खरोच तक नहीं आनी चाहिए, क्योंकि बल्कि उनकी मौत खुद उनके पास जाएगी। इतना कहकर वो शैतान बड़े ही दिल दहला देने वाले डरावने और शैतानी तरीके से मुस्कुराने लगा। वहीं अर्श के चेहरे पर एक छोटी सी डेविल स्माइल आ गई। वो अब वो समझ चुका था कि उन लोगों का अंत बड़ा भयानक होगा। अर्श वहाँ से जाने लगा। जाने को हुआ कि तभी वो फिर से पीछे मुड़ा और बोला, बॉस, वो आपसे मिलना चाहते हैं। डॉक्टर ने उन्हें दवा दे दिया, फिर भी वो जिद कर रहे हैं। ये सुन निशान के भाव जो अभी इतने डरावने थे वो थोड़े शांत हुए और वो कुर्सी से खड़ा हुआ और अपने सूट को ठीक करते हुए बोला, उसे बोल दो मैं जल्दी उससे मिलने आऊँगा और याद रहे कि उसकी तबीयत और ख़राब ना हो। अर्श ने अपना सर हाँ में हिलाया और ईशान बड़े कातिलाना अंदाज में अपने ऑफ़िस रूम से बाहर निकल गया और उसके पीछे अर्श भी सिर झुकाए चलने लगा। कौन है कौन है ये जो रिशान से मिलना चाह रहा है? और क्या आरोही को प्यार हो गया है? क्या आप चाहते हैं कि आरोही भी हमारे शैतान से प्यार करे? पर ये इतना इतना इजी थोड़ी होगा। आखिर क्या होगा जब आरोही को रिशान की सच्चाई पता चलेगी? जानने के लिए पढ़ते रहिए, बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।